आज के मुद्धे में हम बात करेंगे पुर्ण दाफ संग के कारिकरम में पहुंचे हैं संग के कारिकरम में जाने के बाद कॉंग्रेस में खलबली मची है हाला कि कॉंग्रेस की तरफ से कोई अधिकारिक बयान नहीं आया लेकिन फिर भी कॉंग्रेस के कई नेताओं ने व्यतिकत तोर पर इस पर आपक्ति जताई है इसको लेकर आज हम चर्चा करेंगे क्या कुछ फर्क पड़ेगा कॉंग्रिस के उपर पिर्लो दा के संग के कारिकरम में जाने के बाद जुड़ चुके हैं कि मिश्रा जी पहले कहते हैं कि संग जो है वो जहर है देश के लिए और अब उसके कारिकरम में जाते हैं ये नजरिया कैसे बदल जाता है तेखें पॉलिटिक्स में साल तो बहुत दूर की चीज होती है लेकिन यहां हर दिन नजरिया बदलता है क्योंकि हर दिन सिच्वेशन बदल जाती है जब तक पॉलिटिक्स में थे डेफिनेटली उनके पास एक आइडियोलोजी थी और वो उस आइडियोलोजी से जुड़े थे अब में जरिया बदलने का एक रीजन यह हो सकता है कि देश के सरोचपत पे आसीन होने के बाद डेफिनेटली वो बहुत सारी पॉलिटिकल जिम्मेदारियों से जो है मुक्त हो चुके हैं और साथ ही साथ वो कॉंग्रेस की या किसी एक विसेस पॉलिटिकल आइडियोलोजी से भी मुक्त हो चुके हैं तो ऐसे में उनका वहां जाना निमंत्रनों को सुटार कर लेना यह कोई बहुत अचंबे की बात नहीं है लेकिन इसका एक चीज यह है कि सोचने वाली बात यह है कि आखिर RSS को जो अपने आप में अपने आपको इतना बड़ा थिंक टैंक बोलता है जो कि भारत के नौर निर्मार की बात करता है सोचने यह क्या उनके पास आइडियोलोजी की कमी हो गई क्या उनके पास स्टेटिजिक विचारों की कमी हो गई कि आज वो एक धूर बिरोधी रहे मतलब एक ऐसे आदमी को बुला रहे है जो चीफ गेस जो उनके धूर बिरोधी पार्टी का है मैं एक कड़ी मैं यह भी मानता हूं कि संघ पूरे समाज को यह मैसेच को देना चाहता है कि बाइं हमारे लिए साथ बराबर हैं हमारे लिए राजनीट से को ही मतलब मारे ठ Auctor thrown दिए एक चीज और भी BJP और संग के लिए कि राजनीतिक फैदा उठाने के लिए हमें बदनाम या हमें बयान दिये जाता है देखिए हम बोरे नहीं हैं ये लोग जब राजनीती से नहीं जुने तब हमारे पास आए आसिफ मैंने आपको यही बोला अभी कुछ महीनों पाले तक संग की इमेज ऐसी बन रही थी कि ये बीजेपी की ही लिए अपनाना चाहिए और जो इनका ये उद्धोस वाक्य होता है कि बाई सब समान है हम सब के लिए हैं सब हमारे है सरवे बहांतु सुखिने संतु निरामया वाला जो इनका कॉंसेट है तो यह एक बार फिर से दिखाना चाहते हैं कि भाई हम सब हम राजनीत से एकदम अ जिंदिगी भर जो है पुरा जिसको कहते रहे हैं आज मुझी के पास सही सिर्फ यह है कि 2019 में फिर से सरकार बनाना है तो कॉंग्रेस से कैसे बेनिफिट लिया जाए देखे कॉंग्रेस के लिए डिफिनिटली एक मामने में यह बहुत बड़ी चोट इस्टेटिक और पॉल आदमी है कॉंग्रेस की बैक फुट पर आ रहे हैं आप मुद्ध को सही से प्रेजंट बेही करते हो अपने पॉलिटिकल बेनिफिट के लिए कॉंग्रेस को तो यह बोलना चाहिए कि भाई पहले भी टैलेंट तो देश को चलाने के लिए तो टैलेंट हमारे पास है लीडर के लिए प्रधान मंत्री कि वित्व व्यस्ता को कैसे चला यह शुरु शुरू में यह उनके बैयान आयते तो आज कॉंग्रेस की बोल रहे है कि बाइद देखिए देश कैसे चला आजा या संस्कृतिक विरासत को कैसे आजे बहाया जाए इस चीज को भी सीखने की लिए सं तून का अपना मामला है लेकिन मैं इतना जूरु कौणगा कि इस देश के अंदर अभी कुछ साल पहले जा मीज ऐक्ती के बहुत जा इन है नहीं है डाकि समाझ में सब लोगों को भी जोने जादी कैसा मंघी बोले क्या राश्पती जा किसी सगठर के इंदर जां या निद यह बिन के भी क्राइब करण में हो हम अपने कार्यक्रम हो गंदर शिव और संग को घर हाद है तो कि अगर्ड़ थाम नत्रुम खनानी की तरह है कि अगर हमने पार करते हो तो ह Carry con वर तार कीव करी जो जिबिशार रखे हैं संग को लेकर उसको दे किता जो उन्हें विचार रखे रखे हैं आज की प्रिवेक्ष के अंदर आपने उनको बिलाया है तो उनके विचार होंगे जो विचार उनकी है वो बोलेंगे ना बोला रहा है बीजेपी की रणनीति को नहीं समझ रहें इंको मौका मिल रहा है जूटी खबरे घर conteúdo का अपाप फ्हलाने का इस तरह की से अगरिया थिए सब्सक्राइब करें लिए लोग हमें बुरा कहते थे लेकिन आप ये लोग हमारे पास आ रहा है राजनितिक मजबूरी उनकी थी बुरा कहना लेकिन संग कभी भी बुरा नहीं है पीनेदमेयमें दमर स्काव करें से लृलिक करणे या कम यहीं करनें करा यह इनिति संग दुनल नहीं चल रहा है उसको 93 साल से लगातार विश्व का ताला संगधन होगा जिसके खिलाब क्या-क्या नहीं घड़ा गया, कितने प्रतीबन नहीं लगा गया, गांधी अत्या क्या प्रतीबन लगा, इतने प्रतीबन जेलिये के बाद भी संग जीवित है, उसंग अपनी मिल्बूतिये चल रहा ह संग तो अपना काम कर रहा है लगातार और अपना काम करेगा, इसमें किसको फैदा होगा? बेनिफिट इसका अल्टीमेट लिया आप देखेगा, बीजेपी ले झाएगी, बीजेपी इस तरीके से इन काश कर रही है, बीजेपी इस पुरे एजेंटे को ऐसे प्रजेंट कर रही है, देखिए यहाँ पर क्या इनकी जो एक multilayer strategy है, संग और बीजेपी की, क्या एधर प्रणोदाजी उदर गए आरसेस वाले कोई और तरीके से प्रजेंट कर रहे हैं इसे बीजेपी वाले टीवी पर क्या बोल रहे हैं कि देखिए हमने कॉंग्रेस को एक जबर्दस चोट पहुचा दी कॉंग्रेस के जो सबसे बड़े नेता है वह हमारी जो है आइडियोलोज संग से निकल कर बीजेपी में ही क्यों जाते हैं संग से लिकल कर कोग्रेस कंग्रेस कुंग झाते और संग के कारीकरम में दूसरी पाल्टियों के टनेता क्यों एक आप बता दूँ चै sotto इसपी ससर्सड के अंदर जायप के नरेंजी भी आयते है उन्हीं सो चौनका अबाघ्टरा किसंतटनों के लोग आते हैं कुछ उनका लग यहाना होता ही रहता है कई नहीं एक पार मुझाद है जिसंवे केला के अंदर विएक नहीं समारक बना था मानिय अंद्रा गांधित को हमारी प्रधानमंत्री इस तो मानिए शार सभ चालक जी वाह पर शार कारेवाजीवी को वहां पॉस कारेकरन में पस्तितर शुम तब शुर्क को नहीं डिऊल से even रहे हां Sakanda S XY सी मफनेजि किस तरह ऐसें देख रहे हैं तरह के कारेकरम में जाने को लेकर धरसलर ऐसा जिसा आई परिणाउदा गिजार हैं जरसल यह एक मतलब राजनिती के एक डिश्टी से एक अलगला अपने द्रिश्टी कोड है देवा मादला यह है कि हमारे तेरियों राष्ट्रपती प्रवदार रहे है और एक बहुत सूजबूज वाले एक अपने नीता रहे हैं कॉंग्रेस के और उन्हें पुड़ा जीवन देखा है कि किस तरह के समाच को राष्ट्र को चलाई जा सकता है क्योंकि जब हमने उन्हें देखा कि को डिफेंस मिनिस्टी के पर प्रपिते रहे हैं और कई अच्छे बंत्राले विएस हमाले हैं तो देखा गया कि तिन फूजबूज उनके अंदर है कि जो आज खयास लगाए जा रहे हैं कि इस तरह कि यह चीज़े हो सकती है क्यों के सनक्ट मोचन कहाई जाते थे जब कोंग्रेस के ऊपर कुछ अधाय कुछ संक्ट अथा था पर संग्रणाव था ते लेकिन क्या आज को में और से लिए खुँद संक्ट बन्गे नहीं यहां जाने के बार बिलकुल आछ साथ है दरसे ऐसा है कि ऐसा है कि कई किसे कहा जा रहा है कि आज कई चीजों को अपने खुलासा करेंगे और कई जो जो घुडुगया पिटी जा रही है कई जो को नीरासा पेदा कि लेकना साफ और आज नहीं होगा एक थम्हार इनका अप्रण स्प्राग कर सकता चाहिए लगाए गए कई देखेंगे असीड उससे काफी जादा सर्पने आपको बता रहा हूं मैंने आपको डूएल लेयर की जो इस्टेटिजी बताई मैं यह मानने के लिए तयार हूं कि यह गयर राजनीतिक कदम है संग बहुत अच्छा है प्रणालदा जी भी बहुत अच्छा है राजनीतिक तूल इसको दिया जा र है बीजेपी का यह बीजेपी और संग का देखिए 2019 में एलेक्शन है ठीक है ऐसी चीजे समाज में होती रहनी चाहिए मैं इसकी प्रशंसा करता हूं लेकिन आप पॉलिटिक से तो बाज आओ पॉलिटिक से बाज आना नहीं है देखिए दो बिरुदावासी काम एक साथ हो रहे है प्रणवदाव खड़े हो के देश के मानता के बारे में वह बात कर रहे हो गया मुझे पता है वह मैचोर है वह देशिक की वहाँ पे बात करेंगे बिना समाज या पॉलिटिक से उटके लेकिन संग की जो दूसरी काई है राजनी टिवाले वह टीवी पे क्या बोल है तो इसलिए मैं इसको पॉलिटिकल एंबुश मानता हूँ यह जाल पॉलिटिकल जो भिशाना कुछ नहीं बोलेंगे कि किसी भी पार्टी को फैदा मिले और किसी को नुक्सानों उस जगा जा करके वह एक बड़ा जन्रल देश हित देश भक्ती की सर्व समाज के विगास कि वह बात करेंगे वह कोई भी बायस बात ना तो वह संग की एक दम प्रशन सा करेंगे कि आपने हमें इन्वाइट किया ना बीजेपी या कॉंग्रेस की पुराई करेंगे यह पूरा एक सामाजिक महाल में वहां बोला जाएगा वो चीजे हैं लेकिन देखें यह इतना ग लोगे इस लिए पर गर्व है कि संग जैसी सेल्फ क्लेम्ड बाडी उनको बुला के इन से शिख्षा ले रही है लेकिन वह इसली नहीं बोल पारी जा हो सकता कॉंग्रेस की परवक्ता है लिए दिली कॉंग्रेस की परवक्ता है थर मैं आपको यह पुरास हो लोने हैं आप प्रणों मुखर जी जो बयान देंगे उसके आधार पर देखा जागा किसकी तारीफ करेंगे किसकी बुराई लेकिन उनकी बेटी ने बड़ी अच्छी बात कहीं कि बयान को भूल जाया जाएगा एक वक्त में लेकिन तस्वीर जो होगी कि पर्णों मुखर जी संग के कारिक यह तस्वीर होगी और यह हमेशा याद रखी जाएगा बिलकुल आपने को जैज में फरमाया है दरसल है कि माज मैं कमीट टेवी चनलों के दर देख रहा था कि संग के जो लोग है वह अंबिटकर की फोटो जो है स्वाइं सेवकों के साथ जिखा रहे थे जब की जब की ज परियुक अपना है उसके तो नहीं ने कहा है इस इसको कि कहीं पापा ऐसा नहों कि यह कल जिस तरह से विचालधारा के लिए लोग है जिसके बात्पाव जो प्रकाम कर रहे है यह वहीं अबिटकर के साथ जोने किया है आगे सित आप ख़़े होंगे आप बोल रहे होंगे लेकिं पीछे जे पूरी कहां नहीं चल रही होगी कि ऐसा हो गया एक दूसे बात के यह ऐसा दूरगामी दूरगामी चीद है उस जिसका व्यल्प पैदा घाए है और यह जान बूच के बहुत अच्छी तरीके से प्लैंट की गई स्टोरी है लेकिन कॉंग्रेस वाले इसक करना चाहिए था कि आज बीजेपी और संग के पास आइडियोलोजी का अकाल पड़ गया है इसलिए हमारे इतने बड़े नेता रिटार्ड नेता को बुला करके वह हमसे शीख ले रहे हैं लेकिन बीजेपी इसको कह रहे है ना बीजेपी कह रही बीजेपी दूसी तरफ द लेटेंट मैसेज क्या जाता है आदमी के दिमाग में जितने लोग ये पिक्चर देखेंगे पहली बार भी जो मैंने देखा मेरे दिमाग में यही थोट आए कि अरे एक कॉंग्रेसी इतना बड़ा लीडर कैसे चला गया वहाँ उसके पास तो मैसेज लेटेंट वे में जो कंविंसिंग और फाइनल मैसेज होगा वो मैसेज यह होगा कि देखिए कॉंग्रेस के एक बहुत बड़े नेता को तोड़ लिया गया शायद उनके अंदर कॉंग्रेस टूट रही है कमी आ रही है और वो संग में जा रहे है तो यह चीज है और एक इसका सबसे ग्रेट गे आज के 15-16 साल पाले मैं इनके वेबसाइट पे गया था इनके 25 जो है पॉइंट थे तो इनका जो ग्रेटर पॉइंट बेटर अब्जेक्टिव है उन सब को पूरा करने के लिए यह बहुत सोची संजी है और स्टेफ वाइस फेस वाइस यह रणनी थी है देश के कल्यान औ देश का कल्यान ग्राउंड जीरो लेबल पर होता है काम करने से होता है नो मैटर संग यह बहुत सारी और संस्था है कर भी रही है लेकिन यह मुझे दोजार उन्निस के चुनावी मुद्दे का एक अंग लगता है अंग लगा क्या संपर्क से समाधान चुनाव को जो चुनाओं से जोड़ेगी का बीजेपी इस मैटर को लेकर कि देखिये और दूसी चीज जो बात बहुत अच्छी प्रणों मुखर जी की बेटी ने कहीं कि तस्वीर का गलत इस्तिमाल किया जाएगा जिस तरह से अमेटकर साब का हुए क्या वो जोड़ा जागा कि देखिय आप प्रणदाब कम जो समझते हैं क्या जिंदगी बीजिद्गी कांगरेस के इंदर समाज को समालते हुए तो इतना कमजोर नहीं है दूसरा मेरे भाई ने कि सब्सक्राइब अपनी आपको ठीक कर रहा होगा अब ने जो उनका बयान आएगा वो बड़ा संतुलित होगा वो किसी की तारीफ लेकिन लेकिन इसी बात को लेकर का कि उस तस्वीर का उस कारीकरम में जाने की शिरकत का फैदा उठासे कौन फैब उठाएगा जी कांगरेस को नुक्सान हो रहा है वो शोग में जारा है कि संदके निर। अलग विचार दारा के लोगहों को ऐसे कारेक्रम हों बुलाय के जाती है ये मान नाकपूर के अंदर नहीं रहा है ये दिली में बiencies ने में मैं है सब्सक्राइब नहीं हो गया तो यह बात नहीं कहीं जाएगी सबसे पहले बोलते हैं और बीज़ बोलते हैं उनको बोलने ही आता है यह रटके आते हैं महां से जो भी जो ही बाद हो दिया विश्राइब देखिए आपको बता हूं फिर आसिप समझने की बात है मैं बोलता हूं चलिये संग बहुत अच्छा है तो क्यों नहीं हमारे माननी म संगतन है और समाज में अगर हर चीज बुराई है अच्छा ही है वो संग्ठन एक अच्छा काम कर रहा है अगर समाज का अच्छा काम कर रहा है और अगर राष्ट में किसी mitad की देश में बुरा काम अगर हो रहां तो संग्ठन तो जा सकता है संपर्ख कर सकता है स्ट वगां को अपने आपने कहा समाज का सगठन है कि समाज का सगठन नहीं है समाज में के अंधर responds लेमा ने परीवाचे आपने सगठन की संगे की परिवाचे एर समाज में सगठन है वह अच्छे-च्छë-चॅच्छ सुसेकों का दिर्मान करता है जो राशित की बात करते हैं उसके लिए कोई आसा नहीं है उसके लिए कोई आसा नहीं है कि मुस्लिम आयका निया कर मैशा कर दो आपके अपके शोड़ी नहीं है कि अपनाना चाहते हूं कि आज हम प्रवण मुझे इस बात का घर होना चाहिए देश को कि कांग्रेस के अंदर एक ऐसी लोगतांत्रिक प्रत्क्रियाएं हैं कि उसका नेता किसी भी मंच पर जाकर अपनी बात कर सकता है कि मैं यह सवाल जाना जादू क्या मोहन भाग हुए को कहीं भी कोई ऐसी अर्गनाजीशन एकसप्ट कर सकती है अपने मंच पर नहीं कर सकती है क्योंकि उनकी विचारदार शंकी है, शंकुचित है, यह संकुचित है, यह संकुचित है, आपको रुड़ाता नहीं है, उब हैंटारबादी है, तो आपको नहीं पुलाएजा बसे कोई। आई संक्रतों चलते हो 33 साल होगे वो कोई छोटा संक्ठन नहीं है जी विश्व का सबसे बड़ा ग्याराजिती संक्ठन अगर है और विश्व के अंदर सवा सो सवा सो देशों से उपर संकी शाखर लगती हैं इंदूस्तान के अलावाद सतना जार से अधी स्थानों पर और प्रणाव दादा चले गए तो इतनी बेचेनी क्यों हो गई यह बात समझ से बहुत परे है एक छोटा सा एक्जामपल है आप किसी छोटे-मोटे संक्रतान के बात छोड़ दीजे देश के राश्टपती बने हुए कुविन साब को काफी एक अर्सा हो गया एक साल से बड़े नेता प्रणादा जो एक बहुती बड़े नेता रहे हैं 1984 से मंत्री है अगर वो जा रहे हैं एक आइडिलोजी दूसरी आइडिलोजी से मिल लिए तो इसको तो जसन की तोर पे लेना चीन है इंडिया इसको एज़ेश्ट विदा डिफेंट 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 पपला जी के पाट जाब मैं और आब अपक्र अगर दो विचारदारा के लोग हैं अगर वो उस मंच पर जा रहे हैं इसका मतलब यह तो नहीं माने जाएगा कि विचारदारा दोनों की एक हो नहीं दरसल ऐसा है कि अलग है लेकिन मंच पिजार एक एसा जहां पर सवाल है क कि यहां पर जो यह बाते चल रही है पोलफोर की बाता चल रही है विरुभाय की दसल यह होता है कि जैसे कल एक अपने का अप्वाव ओड़िये टूटर के माध्यम से कि सर्मिष्ठा मुखरजी भासपा को जो जो चुनाव लड़ेंगे उसके बाद आजकल बुजे पता है कि कि सर्मिष्ठा मुखरज अपता उत्राखंड में वहां पर तो वह पाहरी की चोटी बतीता उसको यह ख़र बेली तो इमिटेटी ट्वीट के वहां से एक दूसे बाती है कि यह ख़़र कहा से आए गए गे दूसे बाती है कि मैं जिसकी मेरी निष्ठा है कॉंग्रेस के सब्सक्राइब करें तो यह ख़़र किया कि संग के कारिक्रम में पुर्णा दा आते हैं और अवा यह उड़ती कि उनकी बेटी बीजेपी में शामिल होगी तो संग और बीजेपी का यहां पर तालमिल नहीं हो देखिए आप तो अपनी बात कोई काट रहे हैं आप आप सब्सक्राइब कारिक्रम में पिता का जाना बेटी का बीजेपी में के शामिल हो सकती है यवा उड़ना तो क्या संग और बीजेपी दोनों फिर एक नहीं है यह अप अब यह कैसे मानेगी विजेपी नोड़ाई है यह कुछ लोप पुलासते हैं जो दुखी है अपनी मा ब देखते हम पीजेपी का जोगए अवाघ्याद को रता रहा हूं यह अगर ऐसा हो जाया काश तो बहुत अच्छा है देश के लिए कि सारी पालटियों के देश के नेता जो बड़े-बड़े हैं मिल करके बैट करके ऐसे ही बात करे अगर यह अंतिमुत्देस हैं संग का इस आप देखिए दिन भर से इसी पर बवाल मचा हुआ है, सब लोग इसको इनकैश करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, यही पॉलिटिक्स है, इसी चीज का मैं बिरोत कर रहा हूँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि यह बिजेपी का प्लाइंटेट प्लाइन समर्थन, समर्थन जो चला है, उसी कैम्पेन का यह इस्सा है, लेकि दूसरी चीज आगए, नहीं नहीं बाट संग बाले की में जा रहा है, कॉंगरेस है सिता राम यच्री जी के है, या मया बती या दूसरी और पार्टी हो गया है, लेकर आप यह पने आप जैना अगर, तो अरे हद हो गई इसम समाच सवा करो, आप बिना पुलाएं कहीं जा सकते हो, जहां ज़रूर रहता है, अगर चेतर में कोई NGO है, कोई आट हुले, वही प्रोटो को लोगी, प्रोटो को समके लिए है, अववा की बात कर रहे थे हैं, एक अववा उडादी की सरमिष्टा मुखरजी भाजपा जब कि आरच्षण के लिए हमेशा प्रतिवध्या, मोदी जी बोलता है, में जान चली जाएगी, आरच्षण नहीं हरने दूगा, तो इसमें क्यों नहीं आंसर रेते हैं ये लोग, देखिए इसमें आरच्षणा और उसका मने, इसमें दो पर को, अफवा की बाद नहीं, सवाल है, की प्रवड़दा के जाने से हम लोग हिरत में है, की इस बात पे इस पे इस पर चर्फशन ही होनी रहे हैं, प्रवड़दा जा रहे हैं, अपनी ओपीनियां दखेंगे, सवाल उनस्वा उन से होनी चाहिए, प्रवड़दा से आप पहले संघू को बीरोधी बतात तो परपय एक और इसमिते रहीं बोलो जो समान विचारधारा के नहीं हैं कैसे एक मंचपर नहीं कि और एक मंचपर आ गया तो जैसे इसे मालिया जाकि उनकी विचारधारा ही नहीं भी शुद आड़ने का तरीका लुद आने लोग तंद्र की खूबी है यह यह संग यह प्रशीन को भी है कि अपने संबाद कहीं पर भी रखते हैं दूसरे वियोदी आपको संबाद रखने संजय जी आपके कुछ नेता कहते हैं कि चले गए तो क्या बुराई यह व्यक्तिकत इनका फैसला है शुशील कुमार शिंदे के तो कुछ नेता बुराई करते आपको क्या वह नीए देखि है मैं यह कहनाचाहता हूँ जाता हूँ कि पर्णमोंघ्गर्जी जी इन सब चीजों से बहुत उपर हैं देश के राश्पती रहे हैं और वह से इन सब पार्टी पोलिटिक से और सभी चीजों से उपर रहें सभी पार्टियों के नावगर के पूरे देश कि राजपती रहें और मैं समस्ता हूं के एक सिर्फ इतनी भी बात है कांग्रेस की तर्सक्र्स हम लिए जाते हैं पूरी को लेकिंख वहात है हैं मगरं सुनना है सुरेंगे क्या वेकि जा रहे हों जाकर हैं जाकर महाँ क्या बात करतें एक बार आ आजाता है तो मैं समस्सा उसके पाड़ भाटीप ने किओने करना इसके ऑपर ठीक रहेगा मगर कोई अगर व्लिश के 스और की रून अच्छी गासी तारीब में आप से बात कर रहा हूं कि अच्छा कारे कि any कर रहे करे कर रहे तो सारे कारे गलत करती होगी यह तो कभी निका गया और उनके किनी कार्यों कि अगर पन्नमकरजी साहब अगर तारीफ करते हैं तो इसमें कोई इतराज नहीं है और हम जो कॉंग्रिस के लोग हैं खुले दिमाग के लोग हैं खुले विचारों के लोग हैं हमारे लिए किसी के लिए हमारे मिन में इदर विशन नहीं है मगर हम यह कहना चाहते हैं कि कोई कार्रे अगर उनके अच्छे है उनके विचार हमारे मों हैं और उनकी सोच अलग है हमारी सोच अलग है टो यह कारण है ङसी हो जाने ngày सब्सक्राइब कर रहा है और कुल यह संगी आपिशना संगी सिर्फ वन टाकर यह संग बातार सोच है यह कट अए प्लीक करेगी ना जी लेकिन हम तो मांते हैं अगर हमारे को लगा कि यह चुछेंगे इसमें संग को भीचें संग में हर उसका विरोद करेगा संग हर उसको रख्ति के रोट कर लुए तुन मैं पताता हूं संग संग वह जो वसे न और हमका मांते हैं और मात्मा गांडी के विचारों की हत्या करने वाले लोग आज बात कर रहे हैं कि हमारे के अंदर हम किसी कह ब्रा नहीं करना चाहते हैं इससे ज़्यादा पुरा क्या करेंगे आपने देश के नेता और देश के नहीं है नाम नहीं परति कार्थी उलग है इनकी माह बारथि अलग है यह देश के जंडे को नहीं हैं सब्सक्राइब करते हैं इनको मैं कहता हूं को इनको स्थान नहीं होना चाहिए यह संपरताइक लोग है यह यह इतनी मलब आरेसेस के वारे में इतनी नफरत क्यों है कांग रेसियों के मन में यह समझ नहीं आता आज आरेसेस में आज 1925 से लेके 2018 2022 2018 अ हैज़ा एग बेक्टी एक बेक्टी मजम कर दो चैसे मृटाबाद आज तसाम ही संगने संघं में कभी और जे रिविस्वत की तरीश में नहीं किये ऐजाए संघंग ने कभी और और से की तार्यूह नहीं कीये यह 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 कांके स्गरेस के लोग संकी वाशा बोल रहा है संके खिलाब बोल रहे हैं अभी अभी यह जो गार तेगा अभी यह भी उन्टेकर अबेसे संके बारे में संके बारे में आज और नहीं दोखता हैं तो फेले भीता अब धकते अंदर तो रहूं असित देखे अ मैंने आपको शुरू में रोला सारी सारी चीजे बहुत अच्छी हैं लेकिन अगर यह बात के वाल प्रणवदाजी और संगतक रहती लेकिन अब है क्या अपने अपने हिसाब से पर्सेप्शन को डेवलब करना बातों को फैलाना सारी पार्टियों ने शुरू कर दिया जो मैंने शुरू में बोला था कि सारी पॉलेटिकल पार्टियां हर एक इवेंट को कैसे इनकेश करें इस सीच में ज्यादा फोकस करती है और यही दुख की बात है इसी चीज़ के मैं अगेंस्ट हूं अगर बात के वाल है यहां मिलन तक होती कि हाँ भाई हम आ रहे हैं प्रणवताजी आ रहे हैं हम उसे सीखेंगे समझेंगे देश के विकास के लिए लेकिन लेयर विदिन लेयर वाली जो कॉंसेट है सारी पार्टियों में यह है कॉंग्रेस अपने हिसाब से परशप्शन बना रही है लोगों का बीजेपी अपने हिसाब से आपके सामने जबी मैं यहां शुरू में था अभी दो तीन पॉलिटिकल पार्टियों के हमारे भाई लोग आए देखा आपने परसप्शन बनाना यहां पर भी शुरू हो गया अपने अपने फाजे के ल हमेशा बीजेपी विरोध करती है यह वर्ला मखर जी एक वरिष्ट नेता रहे हैं क्या पता इसलिए भी बुलायों कि उन से कुछ सीखा जाए कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता से कुछ सीखा जाए मैंने दो तिन बारी आपको पहले क्या दिया है संग तो हमेशा बुलाता है जो हमारे विचार दारा के नहीं है उनको बुला के उनके विचार आजये क्या आते फिर देखें क्या होता है अभी मैं कहते तो सिखने सिखाए नियत यह नियत यह तो यह ओगी ना वह एक वरिष्ट नेता से कुछ सीखा जा है देश के बोथ बढ़े नेता सम्माननी को पहगे 1 कु बिल्कुल बिल्कुल सम्माननी है निया dönव्य उनको यहाँ पर बुलाया जाया उन पिछाड के है सब garlic says और Prescan कर दो तिकण लाट इससंद्ट करद मालमिय को पता है जय्ट मालुमने अब यहां पर यह वक्त बाहरा है कि अगर आपको भारतीता सीखनी है तो आप वहां जाओ आप वहां जाओ नेतागीरी समझनी है या राजणीत समझनी है तो यह जगा नहीं होती रहा विचारणारत को क्या इस दावत को क्या शिरकत को बहुत ज़ादा करके पेश किया जा रहा है बढ़ा करके इतना है नहीं कुछ तो जेसी बात आसीब जी ऐसा है, अगर आप पर आप घंसमूई आपर खाला है, तो एक भी है कि हम क्या देख रहे हैं, हम क्या सुन रहे हैं, है क्या कि यहाँ पर भाजपा को और संगों को जो अलग अलग बताय जा रहा है, दरसल ऐसा नहीं है, भादपा और संग दोनों एक है, क्योंकि ये संग से निकल के ही जो है, धेरे धेरे करके जब इत्के पुरे अपना एक अपना वरिष्टी ही हो जाते हैं, तो उसले भादपा जोन कर लेते हैं, वैसे आप देखिये, आज मारे मोदी जी आज जो है, कहा से पर सकति अदर दोने से ईरलियो हैं, जो है क्यों गया है, ये सहासा गया है, झा जाएगी, निच पर रखाएं इन चीज़ो शेपक्त मोसेबाद के आप उतल से उस ऊपर है, ये वेशित्तह अब तरुटा को अभी साथ पंड़ा का टाइम हो रहा है साथ बीस पंड़ा इस पीज देना है उनका जो आपीस है बेपतकार गनाते आपको बता रहो हूं किस उनके जो अपना आपीस है उसके द्वारा जो हापर पस इंफरमेशन आ यह उनको से बीस प्रट का अपना है सिर् करह और से विचारधारा एक हो गई और यह बोलेंगे उसको पर फर्क पड़ेंगा क्या बोला रहे हैं ठीक है क्या कि दिस तरी किसा जिए राजीरी दावफेज खेले जा रहे से बोट के राजदिर के करांग क्या एक गोट के राजदिती है हमारे सब सब्सक्राइब मेरे यह युवाज फातिया आपर खड़े हैं तुमसे बातिया है मैं समझता हो कि मुश्रिजे दस हिजार पंद एदर कि अच्छा कि गिए यह नौकरी की बात आट जार जिसने भी खर्च किया है लेकिन क्या ये कॉंग्रेस साथ साल से शासन कर रही है उसने आज तक यह चीज़ क्यों सोन्चा कि लोगों को रोजगार दिया यह इतनी इंडस्ट्री यह फैक्ट्री लगाए यह तक्ट पट् पाइस में स्ब्सक्राइस का ओर में मुद्दार लेकिन साथ शाल में कुछ ने किया और पांच साल में कुछ ने किया और पांच साल 21 ज़सान में आप ऐसे उंगलिया उठाएंगे और इसना टाइम नहीं देंगे तो आप बहिमानी कर रहे हैं लेकिन आज हम मुलाकात को लेकर करें भाई ने का है 15 साल के सासन गुजरात में 15 साल सुरास सासन में ब्यापन जैसा बड़ा घुटाला सिख्छा विवस्था के अंदर से लेकर इन बीबियस की सीटे तक बेच ली गई मध्यपरदेश में और का रहा है विकास की बात एजुकेशन की बात ठीक और बात इसपे नहीं है बात इसपे है प्रवण मुखर जी प्रवण मुखर जी का वहां जाना अब बीजेपी इसको एक इवेंट क्रियेट कर रही है जो चुनाओं हारे हुए हैं उस चुनाओं के बैकप के तोर पर प्रवण मुखर जी का चेहरा यूज करने की कोशिस की जाए रही है बेल बात इस चेहरा पस्ची मंगाल में तलास आजाए जो मम्ताव अनर जी के खिलाब खडा किया जा सके उस तहां होगा क्योंकि एक इवेंट क्रियेट किया जा रहा है एक महौल जंता में समझ नहीं मिल रहा है जंताथ जिन्नाव एक बात मुझे रखनी है पिर्णाओ दादा जैसे बहुत बुद्धिमान ब्रक्ति अगर RSS के कारेले में जा रहे हैं कोई अचानक हुई घटना नहीं है जब वो राश्टपती थे और मोदी जी प्रधान मंत्री बनके आये तो आज तक आप नहीं सुने होंगे कि विरोधी दल का राश्टपती राज कि अगर आटल जी और मोदी जी ने उन्हें अपने पिता तुल बोला तो उन्होंने अपने 23 साल कारकाल में उन्हें प्रभावित गीया तब जाके उनकी एक विचारदारा उनने सोची कि चलो एक कोई डिफरेंट बचार आरह उसको भी जाके भी डिक दिने प्रभावित कि और गए वो संध में इसका तालमीन अप अप माने चैनल मानौ में कोई पाइटी से निए तो मानता हूं अगर अगर आटल जी हो चाहिए मोदीजी हो हर कोई संग से ही निकला है तो जो हमारी ट्रेनिंग हुई है जहां से हम पढ़ें हुआ सरसाती सिजु मंदर से पढ़ा हू कि आप एक चीव पता दीजे कब हमने कांग्रेस की एज शन्ग बिचारधारा से बुराई गर दीजब हम किसी दूसरे पद में आ जाते हैं हम संग से अपना कार खतम करके एक ब्यक्तिकेद पार्टी के तौर पर आजाते हैं पार्टी के एक गाम करते हैं जब तक हम एक संग में हैं कोई किसी दी पार्टी की बुराई नहीं करता अगर आप में अफेक्ट में लिखके दे सकता हूं कि आप बता दीजिया अगर को राश्डपति और मुख्यमंत्री या राश्टपति प्रढ़ान मंत्री के बंद में जब अलग अलग पाटी को लोग रहते तो बंती नहीं है तो ए इस मान रहे हैं कि कांगर्येस कर आश्टपती निक्सपक्च चोता है और विजयपी द्वारा निव्ट कि जो देश का जो हमारे मुहलबू सद्दान्त हैं जो कॉंस्टिटूशन की बाते हैं शायद मैं समस्ताओं के आवे ससके ने किनी बातों को लेकर के भी रिजर्वेंस था और पर्णम मुर्जी मुखर जाएंगे मैं समस्ताओं लोगों को भी सीखने का अफसर मिलेगा उन्ह दलीतों के खिलाफ या अरक्षन के खिलाफ जो आरसस के इंदर एक रिजर्वेंस है मैं समस्ताओं अगर पर्णबदा जैसे लोगों आ जाएंगे उनको भी सब्द्दी आएगी अच्छी चीजे सीखने को मिलेगी मैं यह कहना चाहता हूं मगर यह भारत्य इंता पार्टी यह मैं कहना चाहता हूं दन्यवाद यह मेरे भाई ने सविधार की बात करिये मुझे तो असी आरेती भाई की सविधार की बात देगे जिसमें 75 में अब जन्सी लगा दी जिसने 84 के अंदर सिख्रों कतलयाम कर दिया जिसमें बानने बार देश के इंदर राजपती शाशन करते हैं को लोग तंतर की बात करते हैं यहां अब बता रहा हूं अगर देश के पर प्रेच में देखा जाया जैसे अभी यह बाईसा बोल रहे थे किसी ने विकास नहीं किया देखिए विकास कम जादा करके अपने अपने इसाब से सारी पार्टियों के टाइम पे हुआ है और मैं इस चीज को भी एक्सेप्ट करता हूँ कि सारी पार्टियों में अच्छाईया बुराईया है ब्रस्ताचार विकास अच्छी पूरी चीजे हुई है ये राजनेतिक पार्टि के ये नेता लोग हैं मैंने आपको बोला छोटी सो छोटी चीजेओं पर ये लोग इनकैश करेंगे कि हम ब्रॉडर लेबल पर दूसरे लोगों को भी एक्सेप्ट करते हैं अपने बिरोधियों को भी एक्सेप्ट करते हैं ये एक संग का इस्टेजिक गेम प्लान है बीजेपी इसका जबर्चस फाइदा उठाएगी कोंग्रेस में जो टीवी देख रहा था कि कोंग्रेस बैफुट प्ट पर है वो इसको ठीक से प्रजेंट नहीं कर पा रहे हैं डिफेंड नहीं तर पा रहे हैं कहीं न गहीं इसका राजनेटी बेनीफिट भी पहले से लिया जाना है वो तै हैं और इन सारी चीजों का वह अब बंदोर स्वाइड़ी आप देख रहें और टीवी पे हैं नुक्सान और क्या फाइदा है इसको लेकर परणो दॉड़ जो पहुंच रहे हैं संग करें तरसल ऐसा है कि दुख्षाज और फाइदे का यहां तरह से इस तरह किसे यह सारी को दुख्षान और फाइदे की व अब बात रखेंगे वह अपने आपने विशेस होगी और मैं समझता हो कि साथ इतिहास में वह चीजे दर्ज होगी तुसरा है कि जहां तर सवाल है भाजपार कॉंग्रेस का दरसल यह अपने राजिते का पर बारे में संगेडन के बारे में कहेंगे है ऐसा लगता कि देश क पड़ेगा आज के बात से जितने टीवीडी वेट होंगे दो महीने तक देखिएगा बीजेपी का हर स्पोर्ट पर्सन कॉंग्रेस को बैक फुट पे लाएगा यह बोलके कि भाई फिर क्यूंग अपनावदा जी अगर आप इतनी अपनी पार्टी से समर्ती थे आपकी मैं वहीं बोलना हूं जो ग्रेटर गेम प्लान है पॉलिटिकल व्यू से अगर आप यह देखें जो हजार रहा जो पोस्टिरिंगे जो लेटेंट वे में मैसस को जो है प्लैंट किया जाना है 2019 के पाले लोगों के दिमाग में और संग का जो अपना रिमेक ओवर करना है जो जो फोटो आने वाले जो दिखाये जाएगा कि यह देखि आपके जो गदावर नेता थे राजी गांडी इंद्रा गांडी इनके साथ उनने संग को गाली दी हमारे कम आप मैं मीडिया से एक एने चाह रहा हूं अभी प्रनब जी आरसस के प्रोग्राम के चले गई उसक प्रदानमंद्री राजने दिख रहा हूं तो उसको उस प्रोग्राम के लिए हमारा प्रणाम गये थे उसमें क्या गलत है आको क्या गलत दिख रहे हो है इसी लिए बोलता हूं कि यहां से हो रहा है और इसलिए मैं बोलता हूं कि यह प्लैंटेड स्टोरी है बहुत सोची समझें रणमीत के ताथ यह चीज बनाई गई गई है बात है है न कि आग जो दो दिन से मीडिया भूमिका बना रही है एक तरह से गोधी मीडिया जी से कहते हैं वो एक तरह से भूमिका बनाई जा रही है कि अच्छा आभार के बाद अब देखो फिर से विजेपी आ रही है अब ये प्रवदाजी के साथ देखो जिस प्रवदाजी को गांग्रेस ने एकर दिया प्रधान मंत्री नहीं बनाया अब संग के सरडने में है तो ऐ तरह की जो एड्लाइन के साथ मीडिया दिखाना चाहते ही है ने कि प्रवण मुखर जी के मुद्दे पर लाना चाह रही है यह नहीं दिया यह इनकी बातें सुनके ऐसा आज अगर प्रणा मुखर जी खुद देखेंगे ना वह खुद ऑपने आपको तdag शोटा महसूस करेंगे कि इनके कार करता जिनके लिए उन्होंने इतना काम किया आज एक किसी प्रोग्राम में जाने से उनके बारे में से सी बातबे करना तो यह खुद अपनी पार्टी को नुक्सान पहुंचा रहे हैं अगर किसी के प्रोग्राम में जाना गलत है मनी संकर यह पाकिस्तान में जा सकते हैं वह गलत नहीं है उसके लिए यह लोग नी बोलेंगे बट प्रणाव दादा अगर आरे से कार्याले में एक बार चले जाए तो यह हमारी विशाछी बेशारणा अर्साय है केने आप लुटे तयम आरा मैं जो पिंचर में संग जे एक ब्रणाख किया और हो री है ऐफ़ी है जोडिचारणाजहें जोड़ होगी थे बात हो रही है वह दीजी यहाँ किए वह आगर यह जिस तरीके से यहां चर्चा चल रही है तो चर्चा चल ले बोटों की रास नहीं चीए कि अगर पहुषते तो विचार दा रहा है तो अब कर दो यह जो लगारा इतना बड़ा इतना बड़ा मुआइल उठा रहा है यह मीडिया काहा हूँ है अगर यह जिस संग की अगर यह विचार दा रहा है तो संग की अगर यह विचार दा रहा है तो अपने लिए बिए करना चाहिए जब बढ़े-बढ़े नेता भी दूसरी पार्टियों के पास जांग जब दूसरी पाटी के लोग बुलाएं तो संग के बढ़े-बढ़े नेता भी वहां में पर जाम एक प्राप सपाब बसमा चोड़ी चोड़ी चीजों का उठाते हैं अपने देश में तो कहीं जा सकते हो मैं आपके घर जा सकता हूं पिना बुलाया आप मेरे भाई हो आप मेरे भाई हो लेकिन उसकी थोड़ी पोजिशन अलग है वो एक हमारा सदय उसे ही मतलब हमको हानी पहुंचाने वाला वो देश रहा है उसके कोश्चन उड़ सकता है लेकिन फिर भी ना तारीफ करूंगा जाई हमने कोशिश की झाल भीवा जाई हमेरा अलग है ठारीब प्रह बह्ट काने है वो एक है स्दक मेर वोड़ पेऊेम धन्टेजरार d offer मेरे जाई है तेर भी नह हमेंट पर रूंचाने हमार वो एक है राग cringe . झाल झाल